नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। दिल्ली के तिहारी मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के बाद अब दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia Supreme Court का दरवाजा खटखटा रहे हैं। कई बार वो Supreme Court जा चुके हैं। पिछली बार जब वो Supreme Court गए थे तो उन्हें राहत नहीं मिली थी। उल्टा इनके ही केस के दौरान Supreme Court ने कह दिया था कि Aam Aadmi Party को भी इसमें एक आरोपी बनाया जाए। जब राहत नहीं मिली, बेल नहीं मिला, तो रिव्यू पिटीशन डाला गया Supreme Court में ही Manish Sisodia के द्वारा, वहां भी कोई राहत नहीं मिली। फिर आखिरी दाव जो क्यूरेटिव पिटीशन होता है वो भी डाला गया, वहां भी दाल नहीं गली। तब से Manish Sisodia 16 महीनों से लगातार वो तिहाड़ जेल की शोभा बढ़ा रहे हैं। अब फिर आज Supreme Court का दरवाजा खटखटाया गया है। क्या होगा? क्या बेल मिल जाएगी? जिस तरीके से Arvind Kejriwal के प्रति सहानुभूति कोर्ट की तरफ से मिल रही है, नए नए दांव पेच खेले जा रहे हैं अभिषेक मनु सिंघवी के द्वारा, तो क्या ये मसला किधर जाने वाला है? पहले खबर देखते हैं। The Supreme Court today issued notice on former Delhi Deputy Chief Minister Manish Sisodia's bail application in the money laundering and corruption cases registered over the alleged liquor policy scam. A bench of Justices B R Gavai, Sanjay Karol and K V Viswanathan passed the order upon hearing Advocate Vivek Jain appearing for Sisodia, who argued that Sisodia has remained in custody for 16 months and the trial is at the same stage as it was in October 2023, when he was given liberty to come back. If the trial does not progress, the matter has been listed on July 29. जब पिछली बार जो मैंने बताया कि जो Supreme Court में ये लोग गए थे, Supreme Court ने कहा था कि अगर ट्रायल की स्पीड जो है वो ज्यादा फास्ट नहीं, स्नेल की स्पीड से चले या ज्यादा प्रोग्रेस ना हो, तब आप फिर आ सकते हो। अब मामला क्या है, इस आर्ग्यू इस पॉइंट को लेकर के ये लोग हाईकोर्ट भी गए, लेकिन वहां से कोई राहत नहीं मिली।
ये स्ट्रेटजी capital tv लगातार आपको बताता आ रहा है कि Arvind Kejriwal की जो लीगल टीम है लेड बाय अभिषेक मनु सिंघवी, उनकी ये स्ट्रेटजी रही है कि आप ED, CBI जो इसके इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर इस केस से जुड़े हुए लोग हैं, उनको लगातार आप कोर्ट के कामों में उलझाते रहो। और जब भी कोर्ट के काम में उलझाया जाता है तो आप समझिए कि कागज को तैयार करने में 3 से 4 दिन लग जाते हैं और स्ट्रेंथ कम है, तो इनका सारा ध्यान इन्वेस्टिगेशन के बजाय कागज की तैयारी में ही लग जाती है। और अब यही ट्रिक काम करता हुआ नजर आ रहा है। अब जाकर के आपने प्ली कर दिया कि हुजूर आपने कहा था कि अगर ज्यादा प्रोग्रेस ना हो तो आप वापस फिर से आना, तो हम आ गए, इसलिए नोटिस दे दिया गया है। 29 जुलाई को जो है वो सुनवाई होगी। इससे पहले एक और भी चीजें हुई कि ये सब कुछ स्लो चल रहा है, तो जून 4 को अर्जी लगाई गई थी, क्या हमें बेल मिलना है। 16 महीने हो गए। अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि Manish Sisodia 16-16 महीने से जेल के अंदर में है, वो हिरासत में है। तब सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया ने कहा था कि हम 3 जुलाई तक चार्जशीट फाइल कर देंगे। अब अगला जो जुलाई 8 को ये Manish Sisodia की तरफ से फिर से प्ली लगाया जाता है। तो तीन जजेस, तीन जजेस वाली बेंच जो है गठित होती है, संजीव खन्ना, जस्टिस संजय करोल और जस्टिस संजय कुमार। तो ये 3 लोगों की बेंच बनी कि इस पर सुनवाई होगी। यही केस जो आज जिसके ऊपर नोटिस दिया गया है। लेकिन इसमें जस्टिस संजय कुमार ने कहा कि भाई मैं इस केस को अपना नाम इससे वापस लेता हूं। तो आज इस बेंच के द्वारा, जिसमें गवई साहब हैं, संजय करोल साहब हैं और के बी विश्वनाथन, उनकी बेंच ने यह किया है। अब क्या चैलेंज किया जा रहा है? चैलेंज किया जा रहा है हाईकोर्ट के आदेश को, और इसका मेन आर्गुमेंट है कि जी लेट हो रहा है, अजी लेट हो रहा है। आपने कहा था कि अगर स्पीड जाओ इन्वेस्टिगेशन की वो तेज ना हो तो आप हमारे पास आ जाना। लेकिन हाईकोर्ट में क्या हुआ था, जिस फैसले को चैलेंज किया जा रहा है उसको भी समझना जरूरी है।
हाईकोर्ट की तरफ से क्या कहा गया था? While denying bail, a single जज bench of Delhi High Court noted that Sisodia's case depicted a grave misuse of power and breach of trust. It observed that the material collected in the matter showed that Sisodia subverted process of making the excise policy by fabricating public feedback to suit his goal. In this court's opinion, this deceptive act was a calculated move to create an illusion that excise policy was formed after careful consideration of feedback received from the public. But in reality, the feedback was manufactured to justify the applicant's predetermined decision to formulate the excise policy in defiance of the expert committee report to enrich a few individuals in exchange for kickbacks, the court said. जो वहां पे डिनाई किया गया उसमें बात साफ-साफ कहा गया कि भाई ये तो फ्रॉड किया है इन लोगों ने, बड़े डिसेप्टिव तरीके से कानून बनाया, तो इलीगल तरीके से कानून बनाया। एक्सपर्ट कमेटी की राय को आपने ताक पे रख दिया। तो एक्सपर्ट कमेटी के ताक की राय को ताक पे आपने इसलिए रखा क्योंकि आप मनमानी करना चाह रहे हैं, डेलिबरेटली एक ऐसा कानून बनाना चाह रहे थे कि जिससे शराब माफिया को फायदा हो जाए। जो मटेरियल हमारे सामने है, कोर्ट ने कहा, उससे ये साफ प्रतीत होता है कि ये जानबूझ के किया गया प्रपंच था और आपने इसे छिपाने की कोशिश की कि हमने जो फैसला लिया है वो पब्लिक से पूछ के किया है। तो इन लोगों ने फर्जी ईमेल, तो फर्जी सजेशन और ये सारी कच्चा चिट्ठा जो है इनका जो है खुल गया कोर्ट के सामने। तो एक बड़ी दिक्कत, मतलब ये कि हाई कोर्ट हो या पिछली बार Supreme Court हो, इन लोग की नजर में घोटाला हुआ है। Manish Sisodia ने गलतियां की है, ये तो मान रहे हैं, लेकिन फिर भी बेल के लिए वो टेक्निकल पॉइंट उठाया जा रहा है कि भाई लेट हो रहा है। लेट क्यों हो रहा है? क्योंकि सारे एजेंसियों को आपने कोर्ट के काम में ही उलझा रखा है। आज ये कोर्ट तो वो कोर्ट, आज इस पे सुनवाई, परसों उस पे सुनवाई। एक ही केस है जो अधिकारी विजय नायर की तहकीकात कर रहे हैं, तमाम लोगों से पूछताछ कर रहे हैं, वो Manish Sisodia का भी केस डील कर रहे हैं। तो हर दो दिन में Manish Sisodia का केस आ जाता है। और ऊपर से पिछले कुछ महीनों से ये केजरीवाल की एंट्री हो गई, तो केजरीवाल का तो हर दो दिन के बाद किसी न किसी कोर्ट में कोई ना कोई डेट होता रहता है, तो ये लोग इन्वेस्टिगेशन कैसे करेंगे? लेकिन जहां तक बात बेल मिलने की है तो हाईकोर्ट ने इस पर भी बहुत ही कड़ा फैसला सुनाया था। जस्टिस स्वर्णकांता शर्मा Also observed that Sisodia did not pass the triple test for bail in the CBI case, as it was admitted that he had failed to produce two phones he used and claimed that they were damaged. The court added that the possibility of tampering with evidence by Sisodia could not be ruled out. Bolstering its view, the court also said that Sisodia was a powerful person, had responsibility of 18 ministries and was influential. These senior officers, some of whom have given a statement against him, can be influenced in case he is released on bail. The applicant is also a senior leader of Aam Aadmi Party. Thus, he is an influential person within the power corridors of Delhi government, the court recorded in this context. मतलब जो ट्रिपल टेस्ट है करप्शन के मसले में कि एक तो आप भागेंगे नहीं, दूसरा सबूतों के साथ छेड़छाड़ नहीं करेंगे, गड़बड़ी नहीं करेंगे, और तीसरा लोगों को, गवाहों को इन्फ्लुएंस नहीं करेंगे। तो ये जो ट्रिपल टेस्ट है वो पास नहीं होते। कोर्ट ने कहा कि भाई पावरफुल आदमी है, इसको बाहर छोड़ देंगे तो तमाम जो गवाह है उसको इन्फ्लुएंस कर देगा। इसकी आदत रही है कि एविडेंस को छिपाने का काम, अभी तक फोन को नहीं दे रहा है। भाई वैसे तो केजरीवाल भी नहीं दे रहा, केजरीवाल अभी तक अपना पासवर्ड नहीं दिया है फोन का, क्यों नहीं दे रहे हो भाई? तो ये सारा चीज अब उनतीस तारीख को फैसला होगा। एक बात कहना पड़ेगा कि इस देश में न्यायिक प्रक्रिया, भाई सोलह सोलह महीने से किसी आदमी को आपने पकड़ के बंद कर रखा है और इतना ज्यादा लुंज पुंज तरीके से ये सारी गतिविधियां चल रही है, लोग भूल भी गए। भाई ये कोर्ट के कानून के जानकार ही तो कहते हैं, जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड। भाई ये फैसला कब तक आएगा? चुनाव के बाद आएगा, तब तक ये फिर से चुनाव जीत जाएंगे। दिल्ली की जनता को समझ में ही नहीं आएगा कि भाई ये शराब घोटाले का वाकई लोगों ने घोटाला किया है नहीं किया है। तो ये सारी चीजें हो रही है। अब देखिए Supreme Court उनतीस तारीख को क्या वहां पे होता है। वैसे टेक्निकल तौर पे जो अब तक कोर्ट का ऑब्जर्वेशन है, जिस तरह की चीजें हैं और जमीन जमीनी हकीकत जो है, घोटाला हुआ है, इन लोगों ने किया है, लेकिन ये कानून का जो एक माया जाल है हिंदुस्तान के अंदर में, जिसमें बहुत सारे ऐसे लूप होल्स हैं जिसका इस्तेमाल अभिषेक मनु सिंघवी जैसे बड़े वकील कर लेते हैं और इसलिए ये मसला इतना लंबा चल रहा है। तो केजरीवाल साहब, आप जो कहते हो कि देश में तानाशाही है, तानाशाही होती तो अब तक आप लोगों को लटका दिया गया होता, सजा मिल गई होती, जेल में डाल दिया गया होता, आपकी राजनीति खत्म हो गई होती। रूल ऑफ लॉ है, लेकिन यही है कि लॉ जो है हमारा लुंज पुंज है, लेकिन फिर भी रूल ऑफ लॉ से ये देश चल रहा है। आप देखते रहिए capital tv, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।